इधर लखीमपुर हिंसा के बाद सरकार का घेराव कर रही कांग्रेस नेता प्रियंका गांधी 24 घंटे से पुलिस हिरासत में है, जिसे लेकर आक्रोशित कांग्रेस कार्यकर्ता आज पीएससी गेट पर प्रदर्शन करेंगे। साथ ही कांग्रेस पार्टी ने अपने नेताओं और सांसदों को दो दिन तक देश भर में धरना प्रदर्शन करने के आदेश दे दिए हैं। आपको बता दें कि जिस गेस्ट हाउस में प्रियंका को रखा गया है, उसके बाहर रात भर कांग्रेस कार्यकर्ता डटे रहे और प्रियंका की गिरफ्तारी को लेकर विरोध भी दर्ज कराया गया। 24 घंटे बीत चुके हैं, प्रियंका गांधी वाड्रा पुलिस हिरासत में है। जिस गेस्ट हाउस में उन्हें रखा गया है, वहाँ पर लगातार कांग्रेसी कार्यकर्ताओं का जुटना जारी है, नारेबाजी की जा रही है और प्रियंका गांधी को हिरासत में लिए जाने का पुरजोर विरोध दर्ज कराया जा रहा है कार्यकर्ताओं के द्वारा। तो वहीं बात की जाए अगर देश भर की, तो सभी जगह पर दो दिनों के लिए धरना प्रदर्शन किया जा रहा है कांग्रेस के द्वारा, कार्यकर्ताओं के द्वारा। और इस बात से नाराज हैं वो कि प्रियंका गांधी को हिरासत में लिया गया है। पूरे देश भर में आज कांग्रेस कार्यकर्ता प्रदर्शन कर रहे हैं, धरना कर रहे हैं, क्योंकि इस बात से खफा हैं और विरोध जता रहे हैं कि 24 घंटे से ज्यादा हो चुके हैं और प्रियंका गांधी वाड्रा को अभी तक रिलीज नहीं किया गया है। गेस्ट हाउस में उन्हें हाउस अरेस्ट में रखा गया है और इसी बात का विरोध दर्ज कराते हुए ये कार्यकर्ता दिखाई दे रहे हैं। और न सिर्फ उत्तर प्रदेश में बल्कि सभी जगह पर देश भर में कांग्रेसी कार्यकर्ता अपना विरोध जता रहे हैं, विरोध दर्ज करा रहे हैं। और जहां प्रियंका गांधी को रखा गया है, उस गेस्ट हाउस के बाहर भी कार्यकर्ताओं का धरना प्रदर्शन जारी है। रात भर वहां पर कार्यकर्ता डटे रहे मुस्तैदी से और अपना विरोध दर्ज कराते हुए नजर आए। और तस्वीरों में देखकर भी अंदाजा लगा सकते हैं हम कि किस तरीके से कार्यकर्ता वहां पर डटे हुए हैं और नारेबाजी कर रहे हैं और अपना विरोध जाहिर करते हुए दिखाई दे रहे हैं। और अब प्रियंका गांधी को हिरासत से छोड़े जाने की मांग अब जोर पकड़ती जा रही है, क्योंकि आज से दो दिन के लिए ये आदेश जारी किए गए हैं कांग्रेस की ओर से कि सभी जगह पर धरना प्रदर्शन किया जाए। और इसी को ध्यान में रखते हुए कांग्रेस कार्यकर्ताओं का आज देश भर में धरना प्रदर्शन शुरू हो रहा है। 24 घंटे से ज्यादा बीत चुके हैं और प्रियंका गांधी वाड्रा हाउस अरेस्ट में हैं। लखीमपुर खीरी में हुई घटना का से शुरू हुआ ये बवाल थमने का नाम नहीं ले रहा है। दिनों दिन ये बवाल बढ़ता जा रहा है और इसी को लेकर प्रियंका गांधी वाड्रा को हाउस अरेस्ट में रखा गया है। जब वो वहां पर मिलने के लिए पहुंच रही थी पीड़ितों से तो उन्हें अरेस्ट कर लिया गया और उसके बाद हाउस अरेस्ट में वो हैं और उन्हें रिलीज करने की मांग अब तेज हो रही है।